दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tech gyan pitara में फिर से एक बार। दोस्तों आज चालू हो चुका है आपका 10 day CCTV course. ये है सबसे पहला class 10 day CCTV course का। 10 के 10 क्लास में आप क्या सीखने वाले हैं ये लिस्ट आपके सामने आ चुका है। सबसे पहले क्लास जो आज का है उसमें मैं introduction of CCTV security system के बारे में बताऊंगा। कंप्लीट जानकारी आज आपके आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। CCTV इंस्टॉलर कहीं बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरे क्लास में मैं आपको types of CCTV tools requirement के बारे में बताऊंगा, कितने प्रकार के CCTV पहले होते थे, अब होते हैं, फ्यूचर में क्या कौन से CCTV कैमरे आने वाले हैं, कौन से कौन से टूल्स की रिक्वायरमेंट आपको होती है CCTV camera लगाते समय, एचडी camera installation प्रोसेस क्या होता है तीसरे क्लास में मैं बताऊंगा, और एचडी कैमरे का कंप्लीट प्रैक्टिकल दिखाऊंगा दोस्तों आपको कि इंस्टॉल कैसे करें कैमरे को आपको, उसके बारे में मैं तीसरे क्लास में बताऊंगा। चौथा क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्यों? क्योंकि मैं उसमें एचडी कैमरे के ट्रबल शूटिंग के बारे में बताऊंगा, जिसमें कि एचडी camera इंस्टॉल करने के बाद क्या-क्या प्रॉब्लम आता है, वीडियो लॉस का जो प्रॉब्लम आता है, बहुत ज्यादा लाइनिंग आता है उसका जो प्रॉब्लम आता है, व्हाइट हो जाता है, ब्लैक एंड व्हाइट में प्रॉब्लम आता है, नाइट में जो प्रॉब्लम आता है, हर एक प्रकार की प्रॉब्लम जो एचडी एचडी कैमरे में आएगा उसके बारे में मैं चौथे क्लास में डिस्कस करने वाला हूं। पांचवा क्लास तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आईपी कैमरे के बारे में सीखना चाह रहे हैं, आईपी कैमरे के installation के प्रोसेस के बारे में कंप्लीट में जानकारी फिफ्थ क्लास में देने वाला हूं। सिक्स्थ क्लास में आईपी camera ट्रबल शूटिंग के बारे में बताऊंगा कि आईपी camera installation के बाद जो प्रॉब्लम आती है उसका ट्रबल शूट कैसे करना है, वो छठवें क्लास में। सातवें क्लास में आपको एचडी और आईपी कैमरे installation का आरएनडी बताऊंगा। मेरा जो एक्सपीरियंस है पंद्रह साल का, वो मैं सातवें क्लास में आपको देने वाला हूं कि आईपी और एचडी कैमरे जब इंस्टॉल करते हो तो अपने माइंड को आप कैसे यूज करके बहुत ही आसान तरीके से आईपी और एचडी इंस्टॉल कर सकते हैं, क्या-क्या हम आरएनडी यूज करते हैं, कितने प्रकार के आरएनडी हम यूज कर सकते हैं एचडी और आईपी कैमरे में। मान के चलो एक, एक वायर में दो आईपी camera लगाना है, एक वायर में दो एचडी camera लगाना, बहुत सारी आरएनडी आपको सातवें क्लास में मिलने वाली है। सातवां क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है जो CCTV camera इंस्टॉलर बनना चाहता है। आठवां क्लास में मैं बताऊंगा वाईफाई camera installation प्रोसेस के बारे में। वाईफाई कैमरे कितने प्रकार के होते हैं, सोलार कैमरे, फोर जी कैमरे, वाईफाई कैमरे, जितने भी प्रकार के कैमरे हैं, हर एक प्रकार की जानकारी मैं आपको दूंगा आठवें क्लास में। नौवें क्लास में आरएनडी के बारे में कंप्लीट बात करेंगे। हमको camera लगाना आता है, इंस्टॉल करना आता है, बट सॉफ्टवेयर के बारे में मैं नौवें क्लास में बताऊंगा। डीवीआर के पासवर्ड को कैसे चेंज करेंगे, आईपी कैमरे के पासवर्ड को कैसे चेंज करेंगे, डीवीआर के फर्मवेयर को अपडेट कैसे करेंगे, कहीं वाईफाई नहीं आ रहा है डीवीआर में तो फर्मवेयर को अपडेट करना पड़ता है, वो कैसे करना है नाइन्थ क्लास में। तो नाइन्थ क्लास तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपके लिए, कहीं आप CCTV camera इंस्टॉलर बनना चाहते हैं। दसवें क्लास में, लास्ट क्लास में मैं बताऊंगा सर्वे कैसे करना है आपको, CCTV कैमरे का कोटेशन कैसे बनाएंगे और आपके नौ क्लास में जो आपका क्वेश्चन रहेगा, जो आपका डाउट रहेगा, जो जितने भी आपके कमेंट रहेंगे, सभी कमेंट का मैं आंसर करूंगा दसवें क्लास में। दोस्तों कहीं आप मन लगा के, दिल लगा के, एकदम पेशेंसली धीरे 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 दस क्लास को एंजॉय करते हो, देखते हो, उसके बाद मेरा वादा है कि आप में से जो भी खाली बैठा है, जो भी हताश बैठा है अपने लाइफ में कि मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, वो CCTV camera इंस्टॉलर बन सकता है। दोस्तों पहले तो CCTV camera बहुत बड़े-बड़े पैसों वालों के यहाँ, ज्वेलरी शॉप में, बड़े-बड़े एयरपोर्ट्स में, रेलवे स्टेशनों में ही देखने को मिलता था। बट अब CCTV camera हर एक घर की जरूरत हो चुकी है। हर एक पान ठेले में भी तीन तीन चार चार कैमरे लगे हुए हैं सुरक्षा के लिए। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लोगों के लिए सेफ्टी हो चुका है। तो ये CCTV कैमरे का बिजनेस है एकदम इस समुंदर की तरह है दोस्तों। यहां पे कितने भी टेक्नीशियन आ जाए, कितने लोग बोलते हैं कि आजकल तो घर घर में CCTV camera लगाने वाला है। मैं बता रहा हूं दोस्तों, घर घर में भी कहीं CCTV टेक्नीशियन पैदा हो जाएंगे तो भी CCTV camera लगाने के लिए इतना काम है मार्केट में, इतना काम है कि आपको खाली घूमने की जरूरत नहीं है। बट आपके पास होना चाहिए एक्सपीरियंस, नॉलेज, और आपके पास होना चाहिए हार्ड वर्क करने का तरीका। आप जब ये 10 क्लास को मेरा देख लेंगे तो मैं बताता हूं दोस्तों कि कस्टमर के पास आप इतने कॉन्फिडेंस के पास आज जाएंगे, CCTV camera आप इतने कॉन्फिडेंस के साथ लगाएंगे, क्योंकि 10 वीडियो देखने के बाद इतना नॉलेज आपको आ जाएगा। बट मैं बार-बार ये बता रहा हूं कि स्विमिंग को मैं जितना भी वीडियो में समझा दूं कि ऐसे तैरते वैसे तैरते, आपको पानी की गहराई में उतरना पड़ेगा, आपको लाइव लोगों के घर में कैमरे लगाने पड़ेंगे, CCTV camera इंस्टॉलर के तौर पे काम करना पड़ेगा और लाइव में जो प्रॉब्लम आता है उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, उस प्रॉब्लम को फेस करने का ताकत ये 10 क्लास आपको देगा। 10 day CCTV course आपकी मदद करेगा। तो पहला क्लास मैं स्टार्ट करता हूं दोस्तों और आपको बताता हूं कि CCTV camera आखिर होता क्या है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि CCTV camera होता है क्या। सबसे पहले हम कैमरे के बारे में बात करते हैं। जो आपके मोबाइल पे camera है वो भी एक प्रकार का वीडियो रिकॉर्डर ही है, ठीक है। उसको भी आप जब रिकॉर्ड करते हो, आजकल जो रील बना रहे हैं और अलग-अलग घटनाओं का जो वीडियो आ रहा है वो भी तो रिकॉर्ड होकर ही आ रहा है कहीं ना कहीं से। तो आप जो मोबाइल पे जो camera है उससे भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। उसके बाद जैसे मान के चलो कहीं लड़ाई हो रहा है, झगड़ा हो रहा है, उसका वीडियो बना लो मोबाइल से और उस वीडियो को थाने पे जमा कर दो, तो वो भी एक प्रकार का वीडियो एविडेंस होता है। तो आपके मोबाइल पे जो camera लगा है वो भी camera रिकॉर्डर रिकॉर्डिंग का काम करता है, उससे भी आप रिकॉर्ड कर सकते हो। पर क्या दिन भर आप अपने ऑफिस को ऐसे रिकॉर्ड करते रहोगे मोबाइल से? यानी ऑफिस का एक जगह को यहां से और दूसरे मोबाइल से पार्किंग में, तीसरे मोबाइल पे छत में और चौथे मोबाइल से ऐसा करके, यानी एक एक कैमरे को एक एक मोबाइल के थ्रू आप रिकॉर्ड करते रहोगे।
कहीं मैं बोलूं कि मेरे को मोबाइल से रिकॉर्ड करना है पूरे दिन भर का रिकॉर्डिंग, तो क्या पॉसिबल है? एक घंटे का ऐसा रिकॉर्ड करने से ही पूरा डेटा भर जाता है, ठीक है, इसलिए मोबाइल से पॉसिबल नहीं। बाकी छोटा मोटा रिकॉर्ड तो हम कर सकते हैं, दस मिनट का लगा के रख सकते हैं। यहाँ पे मान के चलो एक छोटा मीटिंग चल रहा है ऑफिस में और हमें इसे रिकॉर्ड करना है, तो सिंपली हम एक मोबाइल को ही यहाँ पे वीडियो को ऑन करके यहाँ पे रख सकते हो, जो एक डेढ़ घंटे का वीडियो रिकॉर्ड हो जाता है। बट उससे ज्यादा वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए मोबाइल छोटा होता है, उसमें ज्यादा डेटा रहता नहीं है, डेटा फुल हो जाता है, हैंग हो जाता है। आया समझ में? बट ये कभी कभार कर सकते हो, रोज नहीं कर सकते। रोज मोबाइल से कोई रिकॉर्ड कर सकते हैं? मुझे कमेंट करके बताओ, क्या आप चार मोबाइल से अलग अलग जगह में रिकॉर्ड कर सकते हो क्या? मुझे नीचे कमेंट करके बताना। और शादी ब्याहों में जो हैंडीकैप यूज होता है, जो वीडियो कैमरे यूज होते हैं जो फुटेज कंप्लीट बनाने के लिए, वो भी एक प्रकार का रिकॉर्डर ही है, ठीक है। वो भी, उसमें भी वीडियो रिकॉर्ड होता है, ठीक है, उसमें भी वीडियो रिकॉर्ड होता है, उसमें भी आप पिछला रिकॉर्डिंग चेक कर सकते हो। क्या उसमें पॉसिबल है क्या कि पांच पांच छह छह कैमरे को ऐसे लगा लगा के लाखों रुपए camera रहता है, वो ऐसे लगा लगा के एक एक, एक आदमी को बैठा के क्या रिकॉर्ड करोगे? रिकॉर्ड करोगे और एक एक कैमरे में क्या चेक करना इतना आसान है? मुझे नीचे कमेंट करके बताओ। इसीलिए CCTV कैमरे का इजाद हुआ है, जिससे कि छोटे से छोटे जगह में भी हम वीडियो को प्रॉपर तरीके से 24 आवर्स इंटू सेवन, ठीक है, पूरे सातों दिनों का चौबीस घंटे का वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए एक सिस्टम को इजाद किया गया है, जिसे हम CCTV camera कहते हैं, ठीक है। CCTV कैमरे के नाम से हम जानते हैं। CCTV का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों, क्लोज सर्किट टेलीविजन। मैं बता रहा था ना आपको कैमरे से कि एक एक मोबाइल से कैसे आप रिकॉर्ड करते जाओगे, उसी कारण क्लोज सर्किट टेलीविजन का इजाद हुआ, जिसके थ्रू आपका मान के चलो चलो यहाँ पे घर है, यहाँ पे एक camera लगा है, यहाँ पे एक camera लगा है, पार्किंग में एक camera लगा है, बाहर में छत में एक camera लगा हुआ है, अंदर में किचन के पास एक camera लगा हुआ है, और यहाँ पे लगा है सेटअप बॉक्स, जिसको हम बोलते हैं दोस्तों डीवीआर। क्या बोलते हैं? डीवीआर। आगे के वीडियो में, आगे के सेशन में, आगे के क्लास में बहुत अच्छे से मैं समझाने वाला हूं कि डीवीआर क्या होता है। डीवीआर का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों, डिजिटल वीडियो रिकॉर्डर। ठीक, क्लोज सर्किट के बारे में समझना, क्लोज सर्किट टेलीविजन क्यों बोलते हैं? क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये कंप्लीट जो सर्किट है वो क्लोज होता है अपने आप में, ठीक है। ये कैमरे आपस में कनेक्टेड होते हैं, इसीलिए इसे क्लोज सर्किट टेलीविजन कहते हैं। आपके घरों का जो camera है वो कोई दूसरा नहीं देख सकता है, आपके परमिशन के बगैर कोई दूसरा इसे देख नहीं सकता। ये पूरी तरह से क्लोज होता है, पूरी तरह से क्लोज सर्किट टेलीविजन होता है, जिसमें 24 घंटे रिकॉर्डिंग चलता है, लाइव रिकॉर्डिंग चलते रहता है। आपके टीवी में देखना लाइव चलते रहते हैं, ठीक है। बट एक सिस्टम इसमें ऐसा होता है जो कि डीवीआर होता है, डिजिटल वीडियो रिकॉर्डर। एक तो डीवीआर आपको लाइव दिखाते रहता है कि क्या हो रहा है चारों जगह, चारों जगह जो जहां कैमरे लगे हुए हैं क्या हो रहा है लाइव दिखाता है। उसके बाद एक सिस्टम डीवीआर में होता है हार्ड डिस्क, क्या बोलते हैं, हार्ड डिस्क स्टोरेज डिवाइस, जिसमें आपका कैमरे का जो फुटेज है उस फुटेज को सेव करने का काम करता है डीवीआर हार्ड डिस्क में। यानी डीवीआर के अंदर में एक छोटा सा एक सिस्टम लगा रहता है जिसका नाम हम हार्ड डिस्क बोलते हैं। वो मेनली मेन जो स्टोरेज डिवाइस है हमारे सिस्टम में उसको हम हार्ड डिस्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क आपका पाँच सौ बारह जीबी, तीन सौ बीस जीबी, वन टीबी, दो टीबी, चार टीबी, आठ टीबी ऐसे आता है। तो आपको समझ में आया कि camera क्या होता है। आप camera में दिखा रहा हूं, camera कुछ इस टाइप से दिखता है। ये डोम camera है, ठीक है, ये एचडी कैमरे में डोम camera है। इसमें इंफ्रारेड रेस है, देखिए दोस्तों एलईडी लगा हुआ है, जिससे कि रात के अंधेरे में भी ये camera एकदम ही क्लियर व्यू आपको दे। तो इंफ्रारेड रेस हमारे ट्यूबलाइट की रोशनी की तरह चारों तरफ फैलता है, धीरे से फैलता है, इसलिए हमें दिखता नहीं है रोशनी, बट एलईडी में हमें रेड कलर का दिखता है, जैसे आपको फुटेज में दिख रहा होगा। इसी के कारण हमें रात में क्लियर व्यू मिलता है। बट आजकल अब ये है बुलेट camera दोस्तों, ये भी कैमरे का है, ये डोम camera, ये बुलेट camera, ठीक है। बट आजकल इस टाइप का इंफ्रारेड बंद हो चुका है, अब कैमरों में आ चुका है इस टाइप का एलईडी, जिसे हम रात में अंधेरे में भी आपको कलर व्यू मिलता है। बाकी इस इंफ्रारेड रेस में पहले क्या मिलता था, ब्लैक एंड व्हाइट फुटेज मिलता था, ठीक है। आज भी लगाते हैं इसको, ऐसा नहीं कि नहीं लगाते, बट उसके जगह में ये नए टेक्नोलॉजी वाला आईआर रेज वाला एलईडी लाइट वाला camera आ चुका है, जिससे कि एलईडी लाइट जलता है और रात में कलर व्यू आपको आ, मिलता है। इसमें ऑडियो वाडियो सब रहता है, ठीक है। आगे वीडियो में मैं समझाऊंगा। सेकंड क्लास में सभी कैमरों के बारे में ही है और कितने प्रकार के कैमरे होते हैं और इन कैमरों को इंस्टॉल करने के लिए कौन से कौन से मेजर टूल आपके पास होने चाहिए, उसके बारे में सेकंड क्लास है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो सेकंड क्लास को भी मिस किया। पूरा 10 का 10 क्लास आप देखेंगे तो CCTV के बारे में बहुत ज्यादा नॉलेज आपको होने वाला है दोस्तों। तो ये वाला camera आपको समझ में आया। अब मैं आपको बताता हूं कि CCTV camera लगाने के लिए कौन कौन सी चीजों की जरूरत होती है। तो जो नए लोग हैं, मैं छोटी छोटी बातों को बता रहा हूं तो आप लोग को ऐसा लग रहा होगा यार camera दिखा रहे हैं। कई लोगों को ये भी नहीं रहता है, जो बच्चे यंग अभी अभी यंग हो रहे हैं उनको पता नहीं रहता कि CCTV camera क्या होता है, बुलेट camera क्या होता है, डोम camera क्या होता है। ये एकदम बिगिनिंग क्लास है, ज्यादा से ज्यादा मैं थ्योरी बताने की कोशिश कर रहा हूं। ये थ्योरी क्लास को बिल्कुल भी मिस मत करिए, बिल्कुल भी कहीं भी स्किप करने की जरूरत नहीं है। हर एक छोटी जानकारी, कहीं आप CCTV camera इंस्टॉलर बनना चाहते हैं या CCTV कैमरे के बारे में जानना चाहते हैं तो कंप्लीट थ्योरी को समझते रहिए, देखते रहिए वीडियो को। आगे में मैं धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आपको हर एक चीजें CCTV कैमरे के बारे में बताते जा रहा हूं। अब आप जब CCTV camera इंस्टॉल करते हैं कहीं पे तो क्या क्या चीजें आपको वहां पे इंस्टॉल करना रहता है, कौन सी कौन सी चीजें वहां इंस्टॉल होती है उसके बारे में बताता हूं। सबसे पहले आपके पास CCTV camera होना चाहिए।
ठीक है। दो camera लगाना है, तीन camera लगाना है, चार camera लगाना है, जितना camera लगाना है उतना camera होना चाहिए आपके पास। डीवीआर या एनवीआर होना चाहिए आपके पास। डीवीआर क्यों? क्योंकि डिजिटल वीडियो रिकॉर्डर, इसी में वीडियो रिकॉर्ड होता है। नेटवर्क वीडियो रिकॉर्डर एनवीआर, इसी में वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं। उसके बाद आपके पास हार्ड डिस्क होना चाहिए। हार्ड डिस्क को मैं बताया आपको तीन सौ बीस जीबी, पाँच सौ जीबी, वन टीबी, दो टीबी, चार टीबी, आठ टीबी, दस टीबी, ऐसा करके अलग अलग रेंज में अलग अलग कैपेसिटी का हार्ड डिस्क आता है। अलग अलग कैपेसिटी के हार्ड डिस्क को कहां पे आपको यूज करना है उसके बारे में आपको सेकंड क्लास में बहुत ही अच्छे से मैं समझाऊंगा। जितना ज्यादा कैपेसिटी वाला हार्ड डिस्क आप अपने डीवीआर में लगाओगे उतने दिनों की रिकॉर्डिंग आपकी हार्ड डिस्क में सेव होती है। डीवीआर का भी एक स्टोरेज का एक लिमिट होता है कि आठ टीबी तक, छह टीबी तक ही आप लगा, ऐसा नहीं कि डीवीआर में आप सौ टीबी का लगा दोगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। डीवीआर की भी लिमिट होती है, एनवीआर की भी लिमिट होती है कि कितने टीबी का उसमें हार्ड डिस्क लगेगा, वो प्रॉपर तरीके से मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। आपको वायर लगता है three plus one wire, wire आपको आपको वीडियो में दिख रहा होगा, वायर लगता है थ्री प्लस वन वायर, जिससे कि आप हर एक कैमरे के पास से एचडी camera कहीं आप लगा रहे हैं तो हर एक कैमरे के पास से वायर आपके डीवीआर के पास जाता है, सेटअप बॉक्स के पास जाता है, जैसे कि आपको फुटेज में वायर लगता है, बीएनसी पिन और डीसी पिन लगता है, जैसे आपको वीडियो में दिख रहा होगा, और पावर सप्लाई लगता है CCTV कैमरों के लिए। तो इतना सारा चीजें आपको कैमरों के installation में काम आता है। इंडिया में CCTV कैमरों की भरमार है कंपनियों की, ठीक है। उसमें से जो बेस्ट कंपनी है वो मैं आपको बता रहा हूँ, हिकविजन, ये अलग टेक्नोलॉजी में काम करता है। सीपी प्लस ये अलग टेक्नोलॉजी में काम करता है। हनीवेल है, सिक्योर आई है, कंसिस्टेंट आपका camera बनाता है, धौआ का camera आता है, आपका सैमसंग का camera आता है, फिलिप्स का camera आता है। बहुत सारी कंपनियों में अलग अलग प्रकार के कैमरे आते हैं। आपको बहुत सारे कंपनियों के नाम दिख रहे होंगे स्क्रीन पे जो camera मैन्युफैक्चरर करती है। दिल्ली मार्केट में आपको हिकविजन, सीपी प्लस, धौआ और कंसिस्टेंट, सिक्योर आई, इस टाइप के कैमरे आपको, इस कंपनियों के कैमरे आपको मार्केट में देखने को मिलेंगे। ये आईपी camera है दोस्तों, ठीक है। ये एक आईपी कैमरे को मैं ओपन करके दिखाता हूं कि किस टाइप का आईपी camera आपका दिखता है। देखिए जैसे ही आप ओपन करेंगे, ये आईपी camera है सीपी प्लस का, ठीक है। ये सीपी प्लस का चार मेगापिक्सल का आईपी camera है। देखिए जैसी आप आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर आप इस पे देखते हैं इंटरनेट वाला, इसका मतलब ये आईपी camera है। कैमरे में कैसे रहता है, देखिए ये आईपी camera आपके सामने। अब एक एचडी camera मैं आपके सामने दिखाता हूं, ये एचडी camera है। के प्रकार और कितने प्रकार के कैमरे होते हैं वो तो मैं दूसरे वीडियो में बताने वाला हूं। बट ये देखिए एचडी कैमरे में, एचडी कैमरे में बीएनसी और डीसी लगाने का ऑप्शन, डीवीआर से इसको कनेक्ट करने के लिए बीएनसी पिन और डीसी पिन को लगाना पड़ता है। तो ये एचडी camera है, ठीक है। ये आपके सामने जो दिख रहा है वो एचडी camera है और ये जो दिख रहा है वो आईपी।
ये camera आईपी camera है और ये camera जो है वो एचडी camera है। ये बुलेट कैमरों में आता है और ये आपका डोम कैमरों में आता है। ये कलर वाला camera है और वहीं पे ये नाइट विजन वाला camera, यानी रात में इसमें ब्लैक एंड व्हाइट दिखेगा और इसमें कलर व्यू मिलेगा, जैसे कि आपको फुटेज में दिख रहा होगा। इस ये भी नॉर्मल एचडी camera है, इसका मतलब इसमें रात में जो व्यू मिलेगा नाइट विजन आपको ब्लैक एंड व्हाइट मिलने वाला है। बाकी इस टाइप के जिसमें एलईडी लाइट लगा रहता है, व्हाइट कलर का एलईडी जलता है, उसमें आपको कलर व्यू मिलता है। इससे गार्ड सीरीज के कैमरे बोलते हैं। प्लस में गार्ड सीरीज के नाम से camera आता है, हिकविजन में कलर व्यू के नाम से camera आता है, धौवा में भी कलर व्यू के नाम से camera आता है ना। अलग अलग कंपनियों के टेक्नोलॉजी अलग अलग है। ये तो हुआ camera. देखिए CCTV कैमरे का जो वायर के बारे में बात कर रहे थे, ये है वो सीपी प्लस का वायर है। ये थ्री प्लस वन कोएक्सियल वायर है, जिसका यूज हम एचडी camera installation के लिए करते हैं। वहीं पे सीपी प्लस का कैट सिक्स का वायर है, ये सीपी प्लस का कैट सिक्स का वायर है दोस्तों। ये इंटरनेट वायर बोलते हैं, आप कैट सिक्स के नाम से जानते हैं, इसको इंटरनेट का वायर बोलते हैं। इसका यूज हम आईपी camera installation के लिए करते हैं। कैट सिक्स केबल का यूज हम आईपी camera installation के लिए करते हैं। कैट सिक्स केबल का यूज हम आईपी कैमरे के लिए करते हैं और एचडी कैमरे के लिए वायर जो यूज करते हैं हम, उसको हम थ्री प्लस वन वायर बोलते हैं। वो दिखने में कुछ इस टाइप से रहता है और इंटरनेट का केबल कुछ इस टाइप से दिखता है। आईपी कैमरे के लिए हम ये वाला वायर यूज करते हैं और एचडी कैमरे के लिए ये वाला वायर। ये है पावर सप्लाई, ठीक है। ये सीपी प्लस के तरफ से आने वाला पावर सप्लाई है। इसमें आपको अलग से पावर और अलग से प्लस माइनस को ऐड करना पड़ता है। बट अभी नया टेक्नोलॉजी वाले जो पावर सप्लाई आ रहे हैं, ये कंसिस्टेंट के तरफ से पावर सप्लाई है। ये कुछ इस टाइप से दिखता है पावर सप्लाई। ये सब के बारे में बहुत अच्छे से मैं आगे समझाऊंगा, प्रैक्टिकल नॉलेज दूंगा, ठीक है। अभी समझिए आप कि ये पावर सप्लाई दिखने में कैसे होते हैं, ठीक है। इसको डायरेक्ट प्लग एंड प्ले है दोस्तों, ये डायरेक्ट इसको बिजली दे दो और यहाँ पे प्लस माइनस आपका कैमरे का जुड़ जाता है, जिससे कि कैमरे ऑन हो जाते हैं। तो कैमरे का जो पावर सप्लाई है कुछ इस टाइप से दिख, देखने को मिलता है। देखिए ये कंसिस्टेंट का पावर सप्लाई, चार आठ सोलह कैमरे के लिए अलग अलग पावर सप्लाई आता है। चार कैमरे के लिए पांच एम्पियर, दस कैमरे के लिए दस एम्पियर, आठ कैमरे के लिए दस एम्पियर और सोलह कैमरे के लिए बीस बीस एम्पियर वाले पावर सप्लाई अलग से आते हैं, ठीक है। एक कैमरे के लिए कितना पावर लगता है, क्या लगता है, वो सब चीज़ें मैं आपको अच्छे से वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। कंपनियां क्या बताती है वो बात की बात है। जो लाइव हम जो installation करते हैं उसमें एक कैमरे के लिए कितनी पावर की ज़रूरत होती है वो सब मैं आपको बताऊंगा। कहीं आपको पता है तो नीचे कमेंट करके बताओ। देखिए आपको डीवीआर, डीवीआर कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों। ये आठ चैनल का डीवीआर है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे आठ पिन बना हुआ है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ पिन बना है इसे। इसका मतलब है ये आठ चैनल का डीवीआर है। ऑडियो वीडियो के लिए देखिए यहाँ पे इन है ऑडियो और ऑडियो आउट है। बट आजकल ये सब पिन की जरूरत नहीं पड़ती है। क्यों नहीं पड़ती है मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। ये वीजी आउट रहता है देखिए, जिससे हम टीवी पे या मॉनिटर पे लाइव व्यू देखते हैं। ये एच डी एम आई आउट, ठीक है, आजकल H D M I cable के थ्रू एच डी टीवी में या एच डी मॉनिटर में हम लाइव देखते हैं फुटेज। तो दो ऑप्शन है लाइव देखने का, एक H D M I cable से भी आप देख सकते हैं और वीजीए केबल से भी आप अपने टीवी पे लाइव देख सकते हैं अपने इस डीवीआर को, ठीक है। देखिए माउस लगाने का ऑप्शन है और इसमें वाईफाई एडाप्टर लगा सकते हैं आप। वाईफाई एडाप्टर लगा के आप अपने डीवीआर को ऑनलाइन कर सकते हैं। कैसे ऑनलाइन करेंगे वो आगे की वीडियो में। ये है आपका एनवीआर, मैं आपको ओपन करके दिखाता हूं। ये सीपी प्लस का एनवीआर है। जैसा कि हम डीवीआर को देख के बता सकते हैं कि ये आठ चैनल का डीवीआर है, बट हम एनवीआर को देख के बिल्कुल भी हम नहीं बता सकते ये कितने चैनल का एनवीआर है। इसको या तो मॉडल नंबर से हमें चेक करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है, इसका मॉडल नंबर लिखा रहता है। कहीं आप एक्सपर्ट बंदे हो तब आपको मॉडल नंबर से समझ में आएगा, बट इसके डब्बे में लिखा रहता है ये कितने चैनल का एनवीआर है। जहां से आप परचेस करेंगे वो आपको जैसे चार का एनवीआर मंगोगे तो चार का देगा, आठ का मंगोगे तो आठ का देगा, बट इसमें पीछे देख के आप नहीं बता सकते ये कितने चैनल का एनवीआर। इसके मॉडल नंबर से आप पता कर सकते हैं। जैसे इसका मॉडल नंबर है C P U V U N R C one zero four one, ठीक है, आठ चैनल का रहता है तो यहाँ पे एट वन लिखा रहता है, ये चार चैनल का है इसलिए फोर वन लिखा हुआ। ये देखिए एनवीआर कुछ ऐसा दिखता है। अब इसमें क्या क्या पोर्ट रहता है, ये तो पावर पोर्ट है जिससे कि आप एनवीआर को ऑन करते हैं एडाप्टर लगा के। ये आरजे फोर्टी फाइव का इन है जिससे कि आप अपने एनवीआर पे सभी कैमरों को, नेटवर्क के जो भी कैमरे हैं यहां से ऐड करते हैं। यहां पे वीजीए दिया हुआ है फिर से आपको टीवी में लाइव देखने के लिए, एचडीएमआई दिया है फिर से एचडी टीवी या एचडी मॉनिटर में आप इसको लाइव देखने के लिए, यानी इसमें भी दो आउट मिलता है, वीजीए भी मिलता है और एचडीएमआई का भी आउट मिलता है। यहाँ पे फिर फिर माउस का लगाने के लिए आपको यूएसबी इन मिल जाता है। इसका मतलब आपको एक में एक माउस लगा सकते हो और एक में वाईफाई एडाप्टर लगा के वाईफाई से इसे ऑनलाइन कर सकते हैं, वरना इथरनेट का केबल से भी आप इसे ऑनलाइन कर सकते हैं और इसे भी। अब देखिए आपका डीवीआर कैसा दिखता है और एनवीआर कैसा दिखता है। ये एनवीआर है आपका और ये आपका डीवीआर है। थोड़ा सा भी डाउट हो क्लास में तो नीचे कमेंट करके बताना, को जो भी डाउट है, जो डाउट है आपको नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। एक एक क्लास का जो भी डाउट है तुरंत तुरंत उसको क्लियर, बट आपके जो भी डाउट रहेंगे उसको लिखोगे मैं तुरंत आंसर कर दूंगा। बट लास्ट वीडियो में दसवें क्लास में सभी का मैं वीडियो भी बना के आपको बताऊंगा। तो इसीलिए जो भी डाउट है आपको एनवीआर से रिलेटेड, डीवीआर से रिलेटेड, जो भी आपके मन में डाउट आता है, बट वीडियो पूरा देखने के बाद, ऐसा नहीं कि अभी आपने कुछ समझा और कुछ डाउट आ गया तुरंत लिखना है, पूरा वीडियो देखने के बाद कहीं आपके मन में कोई डाउट रहता है तब आपको नीचे में क्लिक करके कमेंट सेक्शन में कुछ लिखना है। बट आप वीडियो कहां से देख रहे हो, कौन से स्टेट से देख रहे हो, आपका नाम क्या है, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। क्या आप पहले CCTV कैमरे का काम कर चुके हैं या पहली बार आप CCTV कैमरे का कोई वीडियो देख रहे हो और काम करना चाहते हो, तो मुझे सब जानकारी यहाँ पे नीचे कमेंट के जरिए मिल जानी चाहिए। और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक करते रहिए।
तो आपके सामने है ये एनवीआर, आपके सामने ये डीवीआर। देखिए डीवीआर को हम पीछे बैक साइड में हम देख के बता सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आठ पोर्ट है तो हंड्रेड परसेंट ये आठ पोर्ट का डीवीआर है। बट इसमें हम नहीं बता सकते, इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है, इसमें मॉडल नंबर देखना पड़ता है या तो डिस्प्ले में आपको देखना पड़ेगा कितने चैनल का एनवीआर है। तो आपको एनवीआर समझ में आया, ये है आपका डीवीआर। अब इन्हीं डीवीआर्स में इस टाइप का मैं जो हार्ड डिस्क के बारे में बता रहा था वो ये सब हार्ड डिस्क है, ठीक है। ये सीगेट का हार्ड डिस्क है, वन टीबी सर्वेलांस वाला हार्ड डिस्क, सौ जीबी हार्ड डिस्क है आपका सीगेट का। वैसे ही मेरे पास देखिए ये दो टीबी का हार्ड डिस्क है नया, वैसे ही ये वन टीबी का हार्ड डिस्क है, वैसे ही है ये पाँच सौ जीबी का हार्ड डिस्क। ये भी सर्वेलांस हार्ड डिस्क है, मैं आपको ओपन करके दिखाता हूं एक हार्ड डिस्क नया वाला, कुछ इस टाइप से ये हार्ड डिस्क आता है। इसको भी मैं ओपन करके दिखाता हूं खुद। देखिए इसमें लिखा हुआ है सर्वेलांस हार्ड डिस्क। कंप्यूटर में जो हार्ड डिस्क लगता है वो अलग होता है और अपने डीवीआर में जो हार्ड डिस्क लगता है वो अलग होता है। देखिए क्लियर लिखा हुआ है सर्वेलांस हार्ड डिस्क, यानी वीडियो सर्वेलांस सिस्टम में यूज करने वाले हार्ड डिस्क को हम सर्वेलांस हार्ड डिस्क कहते हैं। तो हमारे डीवीआर में, एनवीआर में हार्ड डिस्क कौन सा लगता है दोस्तों, नीचे कमेंट करके बताना। तो ये सर्वेलांस हार्ड डिस्क है, यही हार्ड डीवीआर, यही हार्ड डिस्क आपके डीवीआर या एनवीआर में इंस्टॉल होता है। तो ये 500 जीबी का सर्वेलांस हार्ड डिस्क सिर्फ और सिर्फ कंसिस्टेंट में ही अवेलेबल है, ठीक है। इसलिए हम लोग हम लोग कंसिस्टेंट का भी यूज़ करते हैं, सीगेट का भी हम हार्ड डिस्क यूज़ करते हैं, तोशिबा का भी अच्छा रहता है, डब्ल्यूडी का भी हार्ड डिस्क अच्छा है। बहुत सारी कंपनियां हैं, बहुत सारी कंपनियों का, अच्छे अच्छे कंपनियों का नाम दिख रहा होगा स्क्रीन पे जो हार्ड डिस्क मैन्युफैक्चर करती है। आप सीगेट का भी यूज़ कर सकते हैं, आप तोशिबा का यूज़ कर सकते हैं, आप किसी भी कंपनी का यूज करिए, बट 100% यहाँ पे लिखा होना चाहिए सर्वेलांस हार्ड, यानी 24 आवर्स इसको रन करने के लिए बनाया गया, डिजाइन किया गया है ये surveillance hard. Normal hard disk आपका जो कंप्यूटर का हार्ड डिस्क है, देखिए ये है कंप्यूटर का हार्ड डिस्क, देखिए ये कंप्यूटर का हार्ड डिस्क है, कुछ इस टाइप से, इसमें कुछ भी लिखा नहीं रहता है, सर्वेलांस टाइप का कुछ भी नहीं लिखा रहता है, ठीक है। ये कंप्यूटर हार्ड डिस्क है, देखिए खराब होके आया है अभी। तो सर्वेलांस वाला हार्ड डिस्क उतना जल्दी खराब नहीं होता है। नॉर्मल आप हार्ड डिस्क लगाएंगे तो आपका हार्ड डिस्क, आपका डीवीआर हैंग हो जाएगा, एनवीआर हैंग हो जाएगा, कई बार बहुत जल्दी ये वाला हार्ड डिस्क खराब हो जाता है। बट इन सर्वेलांस हार्ड डिस्क का जो लाइफ होता है बहुत ज़्यादा होता है। तो जब भी आप यूज़ करो सर्वेलांस हार्ड डिस्क को, ये सब आपका, आपको कैमरे के बारे में समझ में आया, आईपी कैमरे का मैं आपको दिखा दिया। तो इस टाइप से कुछ वाईफाई राउटर होते हैं। मान के चलो आप ऐसे जगहों में camera लगा रहे हो जहां पे इंटरनेट का कोई सुविधा नहीं है, बट कस्टमर को ऑनलाइन देखना है, तो ऐसे बहुत सारे जुगाड़ आते हैं जिसके थ्रू आपका डीवीआर, आपका एनवीआर तुरंत ऑनलाइन हो जाता है। दो मिनट से भी कम समय में आपका डीवीआर ऑनलाइन हो जाता है। और कैसे होता है, क्या होता है, प्रैक्टिकल नॉलेज तीसरे क्लास से मैं आपको देने वाला हूं। तो वीडियो <coughs> कोई भी वीडियो क्लास वन हो, क्लास टू हो, क्लास थ्री हो, पूरा देखने की कोशिश करिए और पूरा दस का दस क्लास आप अटेंड करिए। अटेंड करने के बाद पूरा वीडियो देखिए, अभी आपको CCTV कैमरे के बारे में बहुत अच्छे से समझ में आएगा। कहीं आप पूरा दस क्लास को देखते हैं तो आप तो एकदम प्रो लेवल के इंस्टॉलर बन जाएंगे, आपको एकदम ही जबरदस्त नॉलेज हो जाएगा एचडी के कैमरे के बारे में, आईपी कैमरे के बारे में। जब दसवां क्लास खत्म होगा ना, तब ये सब चीज़ों के बारे में आपको और भी अच्छे जानने मिलेगा। जब आप दसवें क्लास तक आप देख लेंगे वीडियो को, फिर से आप क्लास वन से वीडियो को देखेंगे तो आपको और भी अच्छे समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि आप जब Beginner रहते हैं ना, तो आपको एक ही बार में थोड़ी समझ में आएगा कि आपने दस क्लास कर दिया और समझ में आ गया। बहुत सारे डाउट आपके दसवीं क्लास तक क्लियर होते चले जाएंगे। जैसे आज मैं ये फोर जी राउटर के बारे, इस टाइप के बहुत सारी कंपनियों में फोर जी राउटर आता है, तो हमारे पास कंसिस्टेंट का है। ये फाइव जी सिम को भी सपोर्ट, फाइव जी सिम को भी सपोर्ट करता है, फोर जी सिम को भी सपोर्ट करता है। कोई भी सिम लगाओ इस पे और अपने डीवीआर एनवीआर को दो मिनट से भी कम समय में ऑनलाइन करके अपने मोबाइल पे देख लो। अब ये सब कैमरे देख रहे थे आप, बुलेट camera, ये camera, देखिए बहुत सारे इस टाइप के कैमरे आते हैं। सब मान के चलो आप डीवीआर लगाएंगे तो बहुत सारा वायर आपको लगाना पड़ेगा, बहुत सारे कैमरे आपको लगाने पड़ेंगे, हार्ड डिस्क लगाना पड़ेगा, बहुत कुछ करना पड़ेगा। बट मार्केट में कुछ इस टाइप से भी कैमरे रहते हैं। आप बोलेंगे सर ये सब की तो जरूरत ही नहीं रहता, हम तो एक camera भी लगा सकते। ये है वो camera जी कैम के नाम से सभी कंपनियों में, सीपी प्लस में, हिकविजन, हिकविजन में आपका इजवीज के नाम से आता है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, धौवा में आता है, हर एक कंपनियों में आज के ये लेटेस्ट एआई कैमरे, ये पहले नहीं आते थे, ये अभी आने स्टार्ट हो चुके हैं। ये सिंगल सिंगल कैमरे, क्योंकि मैं सभी के घरों में वाईफाई आ चुका, वाईफाई आने के कारण क्या हुआ है, इंटरनेट इतना ज्यादा रीच हो गया लोगों के घरों पे कि सिंगल सिंगल camera, ये एक camera को आप लगा के चारों तरफ रोटेट करके, इसमें कोई हार्ड डिस्क आपको लगाने की जरूरत नहीं, कुछ हार्ड डिस्क लगाने की जरूरत नहीं, इसमें सिंपल एक मेमोरी कार्ड लगेगा। एक मेमोरी कार्ड इस पे लगाइए, चौंसठ जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी कितना सपोर्ट करता है उसको देखते हुए आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। उसके बाद आपको इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, घर में आपके वाईफाई है तो डायरेक्ट आपके वाईफाई से ये ऑनलाइन हो जाता है और आपके मोबाइल पे ये ऑनलाइन दिखने लगता है और चारों तरफ रोटेट करके आप इसे, में इंटरनेट है तो आप इसको लगा सकते हो, डायरेक्ट आपके वाईफाई से ऑनलाइन हो जाएगा। कहीं आपके घर में इंटरनेट नहीं है तो इस तरह के फोर जी कैमरे आते हैं। सेकेंड क्लास में तो बहुत अच्छे से मैं इसको ओपन करके दिखाऊंगा। ये फोर जी क्लास है, ये फोर जी कैमरे, इस पे आप फोर जी सिम लगा सकते हो और सिंपली दो मिनट से भी कम समय में आपके मोबाइल पे ऑनलाइन आ जाता है। कहीं भी कंस्ट्रक्शन साइट में आप इसको लगा दो और सिम लगा दो, मेमोरी कार्ड लगा दो। सिम लगाने के बाद मेमोरी कार्ड लगा दो, जियो का सिम लगा दो, एयरटेल का सिम लगा दो, किसी भी कंपनी का इसमें सिम लगाओ, फोर जी सिम, और ये वाला मेमोरी कार्ड लगाओ, आराम से कहीं भी लटका दो, इसको पावर दे दो, ये चालू हो जाता है और आपके मोबाइल पे दो से तीन मिनट के अंदर ये लाइव हो जाता है। तो कहीं से भी आप अपने किसी भी एरिया को सर्वेलांस में कर सकते हैं। Simple plug and play camera प्रकार से बहुत सारे कैमरे, ये वाईफाई camera, ये सोलार camera है, ये सभी के बारे में मैं इतनी प्रैक्टिकल नॉलेज आगे वीडियो में देने वाला हूं। तो आगे जो क्लास है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये वाला जो क्लास था ये थोड़ा सा ओवरव्यू था, इंट्रोडक्शन था, आपको कैमरे के बारे में समझ में आया होगा, आपको डीवीआर के बारे में थोड़ा समझ में आया होगा, आपको पावर सप्लाई के बारे में, ये कैमरे का पावर सप्लाई है, ठीक है, कैमरे के पावर सप्लाई के बारे में समझ में आया होगा, आईपी कैमरे के बारे में थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, वायर आपने देख लिया, कैमरे आपने देख लिया, डीवीआर एनवीआर आपने देख लिया, हार्ड डिस्क देख लिया, फोर जी राउटर देख, यही सब चीजें आपके CCTV camera installation में काम आने वाला है। तो अब अगला कौन सा वीडियो होने वाला है, अगला वीडियो में मैं डीवीआर का प्रॉपर तरीके से आपको नॉलेज दूंगा, कितने प्रकार के कैमरे हैं, कहां कहां कौन से कौन से कैमरे आप लगा सकते हो उसके बारे में बताऊंगा। और तीसरा क्लास से पूरा प्रैक्टिकल हर एक एचडी कैमरे को इंस्टॉल करके मैं आपको दिखाऊंगा और इतना जबरदस्त नॉलेज आपको यूट्यूब के जरिए फ्री में देने वाला हूं दोस्तों कि आपको मजा आ जाएगा। कहीं आप CCTV camera इंस्टॉलर बनना चाहते हैं तो वीडियो को पहले से लेकर लास्ट तक बार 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 देखिए। और जो बनना चाहता है, आपके कोई दोस्त होंगे, कलीग्स होंगे जिनको कोई काम सीखना है, ठीक है, टेक्निकल नॉलेज लेना है CCTV कैमरे का, तो वहां वहां तक इस वीडियो को फैलाइए, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ से आप वीडियो देख रहे हैं, क्या है आपका नाम और क्या-क्या आपने सीखा है इस वीडियो से, नीचे कमेंट करिए। ज़्यादा जितना ज़्यादा कमेंट करेंगे, जितना बातचीत आप करेंगे कमेंट में, उतना ज़्यादा आपको नॉलेज होने वाला है। CCTV कैमरे का काम सीखना चाहते हैं आप, जिसको जिसको जानते हो सभी के ग्रुप में आप इस कैमरे के वीडियो को शेयर करते जाइए, क्लास वन क्लास टू करके कंटिन्यू। आपको हमारे वेबसाइट में भी आपको मिल जाएगा CCTV 10 day CCTV course के नाम से, आपको लिंक भी मैं दे दूंगा जहां से आप क्लिक करेंगे और एक एक क्लास को आप देख सकेंगे। आपको यूट्यूब चैनल में जाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हमारे वेबसाइट में जाएंगे जहां से आपको ये सभी क्लासेस इजीली फ्री में अवेलेबल रहेगा। एक से लेकर दस क्लासेस कभी भी, ऐसा नहीं कि आपको अभी देखना है, कभी भी हमेशा फ्री अवेलेबल रहेगा दोस्तों आपके लिए। जब भी आपको डाउट है, जब भी आप कोई इंटरव्यू में जाते हैं, जब भी आप किसी भी जगह कैमरे का काम खोजने जाते हैं या कैमरे का काम के लिए इंटरव्यू में जाते हैं, तो ये सब क्लासेस को आप देख के जाएंगे तो आपका इंटरव्यू एकदम जबरदस्त होने वाला है। क्यों? क्योंकि जिस प्रकार दुनिया में क्राइम बढ़ते जा रहा है, लड़ाई झगड़ा बढ़ते जा रहा है, है ना, बहुत सारी आपराधिक घटनाएं बढ़ती जा रही है, इसीलिए स्कूल, कॉलेज, फैक्ट्री में, सरकारी, नॉन सरकारी सभी संस्थानों में CCTV camera बहुत ज्यादा हो चुका है। तो CCTV कैमरे के बिजनेस में अभी बहुत अपार अपॉर्चुनिटीज है दोस्तों, बहुत सारी संभावनाएं हैं। तो इसीलिए CCTV कैमरे के काम में कहीं आप जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल सोचने की जरूरत नहीं है। आइए दस क्लास को देखिए और CCTV camera इंस्टॉलर, बढ़िया इंस्टॉलर बनिए और अपना काम स्टार्ट करिए। पूरा वीडियो कहीं आपने देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि CCTV camera आखिर होता क्या है और कुछ कुछ चीजें आपको और भी समझ में आई होगी कि कैमरों के लिए डीवीआर क्यों यूज होता है, एनवीआर क्यों यूज होता है, ये सब, ये कैमरे को क्या क्या इस कैमरे को कौन सा camera बोलते हैं नीचे कमेंट करके बताओ मुझे। कहीं आपने पूरा वीडियो देख लिया है तो सीडी camera है कि आईपी camera, नीचे कमेंट करके बताओ मुझे। तो कहीं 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 आपने पूरा वीडियो देख लिया है तो ये सब सभी क्वेश्चन का आंसर आपके पास अवेलेबल होगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे क्लास सेकंड में और भी जबरदस्त नॉलेज के साथ में। दोस्तों इस क्लास में बस इतना ही। आपको कैसा लगा ये पहला क्लास, क्योंकि ये तो नॉर्मल क्लास था, इंट्रोडक्शन क्लास था, इसलिए बहुत ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज मैं इसमें नहीं दिया हूँ। बट जैसा जैसा क्लास बढ़ता जाएगा तो वीडियो की लेंथ बढ़ते जाएगी और वीडियो थोड़ा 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 टफ होता चले जाएगा। तो थोड़ा सा आप जब भी मेरा वीडियो देखो तो एक से दो बार, तीन बार, चार बार देखने की कोशिश करो और मेरे चैनल पर जितने सारे वीडियो है एचडी कैमरे से रिलेटेड उसको देखना स्टार्ट करो, ताकि मेरे आने वाले वीडियो को आप और भी अच्छे से समझ सकते हो क्लास सेकेंड में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद।